तो hello friends and welcome to my YouTube channel AR Educational Hub. तो today I am talking about only on boards examination और 10th, जो 10th बोर्ड जो आप लोगों को एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज मिली है कि आप लोगों का जो भी एग्जाम है वो अब कैंसिल हो गया है। तो कैंसिल सर हो गया, चलिए ठीक है, मैं मानता हूँ कैंसिल तो हो गया है, बट आपको जो मार्किंग मिलेगी वो किस आधार पर मिलेगा उसकी मैं बात करने आया हूँ, ठीक है। तो सर देखिए यहाँ पर आप लोगों को गुड न्यूज तो सर मिली गई होगी, सभी तो इस गुड न्यूज से बहुत ही बहुत ही खुश होंगे ना सर, क्योंकि यार मैं भी क्या कहूं, आप लोगों को जो न्यूज मिली है ना वो तो सर सोने पे सुहागा है, क्या मैं कहूं, ठीक है। तो चलिए मैं बात करता हूं आप लोगों की जो मार्किंग है वो मार्किंग लेवल किस, किस, किस बेसिस से होगी, क्योंकि देखिए पिछले साल जो आप लोगों को प्रमोशन मिला था, पिछले साल जो आप लोगों को प्रमोट किया गया था वो इस आधार पे था क्योंकि आप लोगों का कुछ एग्जामिनेशन हो चुका था और कुछ इंटरनल असाइनमेंट जो हो चुके थे और कुछ इंटरनल एग्जाम जो भी होते हैं वो भी आप लोगों का हो चुका था, ठीक है। तो उस बेसिस से आप लोग को यहाँ पर 10th के लिए प्रमोट कर दिया गया था। बट अब सिचुएशन ऐसी है कि आपके पास कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि आप लोगों को जो भी ऑप्शंस मिले थे उसके आधार पर आप लोगों ने सारा कुछ फिलअप कर चुका है, ठीक है। आपने प्री बोर्ड दिया है, अब कुछ स्टूडेंट को लग रहा है, मैं यहाँ पर एक मिथ आप लोगों को ठीक कर दूं, जो भी स्टूडेंट्स को लग रहा है कि प्री, प्री बोर्ड है उनके अनुसार ही आप लोगों का यहाँ पर मार्किंग होगा, तो सर बिल्कुल नहीं, जो भी आपका प्री बोर्ड है उसके मार्किंग पे आप लोगों का कोई भी यहाँ पर आकलन नहीं किया जाएगा, क्योंकि जो प्री बोर्ड होता है वो यहाँ पर चेक करती है कि जो आपने पढ़ाई की है पूरे साल वो क्या काफी है 10th बोर्ड देने के लिए, ये इसलिए आप लोगों का प्री बोर्ड लिया जाता है, ठीक है। बात कर लेते हैं कि जो आप लोगों का असाइनमेंट होता है तो सर क्या उसके आधार पर मार्क्स मिलेंगे? तो सर मैं एक और बात कह दूं ना, आपको 10th के बिल्कुल कोई भी चीजों से आपको मार्क्स यहां पर नहीं मिलने वाला है, क्योंकि देखिए जब आप 9th में रजिस्ट्रेशन करवाते हो 10th के लिए, क्योंकि 9th के बाद ही आप 10th में जाओगे तो इस बीच आपका एक रजिस्ट्रेशन होता है, तो उस रजिस्ट्रेशन होने के बाद सीबीएसई को पता चल जाता है कि हाँ ये जो बच्चा है वो इस स्कूल में पढ़ता है और ये अब 9th क्लास में है, अब ये 10th स्टैंडर्ड में जाएगा। तो आपकी जितने भी रिजल्ट हो, जितना भी कुछ हो रहता है, कॉपी से लेकर प्रोजेक्ट वर्क से लेकर हर एक कुछ की जो मार्किंग लेवल होती है वो सारा सीबीएसई के पास जाता है। चाहे वो 9th क्लास में स्टैंडर्ड में जो स्टूडेंट्स होते हैं उनका जितना भी डाटा है वो सारा का सारा कलेक्ट होकर जाता है सीबीएसई को, ठीक है। आप क्या करते हो, आपकी क्या एबिलिटी है, क्या आप पढ़ते हो, क्लास में क्या करते हो, आपकी एक एक चीज हर कुछ को बारीकी से चेक करके जो भी आपके स्कूल है वो उस मार्किंग के अनुसार आपको सीबीएसई में भेजते हैं, ठीक है। वो 9 से ही ये सेशन स्टार्ट हो जाता है, इसलिए सारे बच्चों को कहा जाता है कि अपना 9th भी आप अच्छे से रखिए, ठीक है। तो यहां पर वो सारा कुछ आपका सीबीएसई को दे दिया जाता है, ठीक है। आपने जो भी 9th में आपने जो भी मार्क्स लाया है वो सारे मार्क्स भी सीबीएसई के पास भेज दिए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए मैंने इसलिए, इसलिए कहा, अब देखिए यहां पर क्या होता है कि आपने मान के चलिए 9th में फर्स्ट असाइनमेंट दिया होगा, second assignment, first internal, second internal, और भी कुछ टेस्ट होते हैं, क्लास टेस्ट होते हैं, कॉपी में मार्किंग होती है, आपने होमवर्क किया था नहीं किया था, आपने कितनी क्या आपके जो ग्रेडिंग है वो किस किस प्रकार है, आपकी क्लास में क्या बिहेवियर है, आपका जो टॉकिंग सेंस क्या है, आप किस टाइप से पढ़ पाते हो, आपकी क्या जो देखिए मैं समझ पाता हूं कि कुछ स्टूडेंट होते हैं जो अपने आप को सोचते हैं मैं नेक्स्ट क्लास में अपने आप को अच्छा साबित कर लूंगा, ठीक है। तो यहां पर उस अनुसार आप लोगों की जो भी जिस तरह से आप लोगों की जो एक्टिविटी रहती थी क्लास में नाइन्थ में, उसको ही आकलन करके आप लोग का यहां पर 10th में मार्किंग की जाएगी, ठीक है। तो मैं इससे बिल्कुल वाकिफ, मैं इससे बिल्कुल खुश नहीं हूं, क्योंकि देखिए यहां पर कुछ स्टूडेंट जो रहते हैं उनका जो मेन फोकस रहता है वो रहता है 10th बोर्ड पे, ना कि नाइन्थ में, क्योंकि किसी भी स्टूडेंट का ये जो मेन फोकस होता है वो बिल्कुल 8 में नहीं होता है, ना 7 में होता है, वो सीधा सीधा फोकस किसमें होता है, 10th बोर्ड में, क्योंकि वो मान के चलते हैं कि बोर्ड ही मेरा सब कुछ है, ठीक है, बोर्ड मुझे बहुत अच्छे से करना है। तो अब यहां पर जब आप, आपकी जो है पर मार्किंग एबिलिटी जो चेक होगी वो आपका होगा 10th के, नाइन्थ के अनुसार। तो जाहिर सी बात है जिन्होंने भी नाइन्थ में अच्छे से पढ़ाई नहीं की थी वो सोच रहे थे हम 10th में अच्छे से पढ़ाई करेंगे, तो यहां पर उनकी मार्क्स खराब आने वाली है। मैं फिर से रिपीट कर दूं, प्री बोर्ड जो है, प्री बोर्ड की कोई भी मार्किंग यहां पर चेक नहीं की जाएगी, ठीक है, इस बात को आप लोग ख्याल में रख लीजिएगा। तो यहां पर जो भी आपको आपकी मार्किंग होगी वो आपके नाइन्थ के जो भी अकॉर्डिंग जिस जितने भी कुछ भी आपने खुराफाती किए हैं नाइन्थ में, वो सारा का मार्क्स आपका वहां पर कैलकुलेट होगा, सीबीएसई कैलकुलेट करेगी और उस आधार पे आपको यहां पर 10th में मार्किंग किया जाएगा, ठीक है। तो देखिए यही बिल्कुल जो भी आप लोग से कहा जा रहा था अभी तक, जो भी आप लोग से कहा जा रहा था करिकुलम, जो भी कहा जा रहा था अभी आप लोग से, तो उस आधार पर आप लोग यहाँ पर मार्किंग दी जाएगी, ठीक है। और फ्रेंड देखिए यहाँ पर जो भी आप लोगों को कहा गया है ऑब्जेक्टिव क्राइटेरियन जो भी है आप लोगों का, वो यही है, जो भी ऑब्जेक्टिव क्राइटेरियन है ये यही है, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसा कोई नहीं है कि आप लोगों का फिर से कोई टेस्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो सीबीएसई ने भी ये बात घोषित कर दी है कि जिन स्टूडेंट को भी प्रॉब्लम हो रही है अपने मार्क आकलन में, तो मुझे इनके लिए खेद है, क्योंकि जाहिर सी बात है आप लोग डिमांड कर रहे थे एग्जाम कैंसिल होनी है, अब एग्जाम कैंसिल हो गई, सीबीएसई ने आपकी बात मान ली, अब वो किसके अकॉर्डिंग आप लोगों का मार्क्स डिसाइड करता है वो उस पर डिपेंड करता है। आप तो हर कुछ अपने वश में तो नहीं कर सकते ना, तो अब उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये कंफर्म है, आपने जो भी नाइन्थ में किया है वो उसके अनुसार ही आपको यहाँ पे मार्किंग मिलने वाली है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव जो भी था आप लोगों का, जो भी आप लोग कह रहे थे यहाँ पर, जो भी था आप लोगों का, वो उसी के अनुसार आप लोगों को वहां पर मार्किंग मिलने वाली है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मेरा जो वीडियो है बिल्कुल इंफॉर्मेटिव आप लोगों को लगा होगा, तो प्लीज चैनल को एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो जरूर कीजिएगा, ठीक है। और जो भी इंफॉर्मेशनल जो भी वीडियोस आती है वो हमारे चैनल पे हमेशा आप लोगों को फर्स्ट, फर्स्ट में मिलती है, ठीक है। थोड़ा लेट भी हो जाता हूं क्योंकि मुझे पूरा पूरा प्रॉपर न्यूज चाहिए, इस वजह से मैं वीडियो थोड़ा लेट डालता हूं, ठीक है। और दूसरी न्यूज कि जो भी 10th के बाद साइंस ले रहे हैं तो वो उनके लिए चैनल बेनिफिट होने वाला होने वाला है, क्योंकि हम लोग इस चैनल पे बहुत सारा भी सेशंस करवाने वाले हैं, ठीक है। तो प्लीज मैं रिक्वेस्ट करता हूं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल प्रेस कर लीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, एक और बात, प्लीज मैं एक, अ।
तो मेरा आप लोग से बस एक और रिक्वेस्ट है कि आप लोग पढ़ाई को बिल्कुल सीरियस लेकर पढ़ोगे, क्योंकि अब आप लोग इलेवेंथ में जा रहे हो, ठीक है? तो बिल्कुल बी सीरियस, आप लोग बिल्कुल सीरियस लेके पढ़ाई करोगे, क्योंकि आगे की जो मंजिल है वो आसान नहीं है बाबू, ठीक है? इसलिए बिल्कुल और बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई करोगे, बिल्कुल फोकस करके, और जो भी आप लोग रिजल्ट आएगा उसके अनुसार ही आप लोग यहाँ पर अपना सब्जेक्ट चॉइस करोगे, चाहे बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री जो भी आप लोगे, मैथ्स लोगे या फिर आर्ट्स लोगे या कॉमर्स लोगे, तो अपनी जो एबिलिटी होगी उसके हिसाब से लेना, ठीक है? ऐसा नहीं कि मेरा मेरा फ्रेंड साइंस ले रहा तो मैं भी साइंस ले लूं, ठीक है? तो मेरा आप लोग से बस एक और रिक्वेस्ट है कि आप लोग पढ़ाई को बिल्कुल सीरियस लेकर पढ़ोगे, क्योंकि अब आप लोग इलेवेंथ में जा रहे हो, ठीक है? तो बिल्कुल बी सीरियस, आप लोग बिल्कुल सीरियस लेके पढ़ाई करोगे, क्योंकि आगे की जो मंजिल है वो आसान नहीं है बाबू, ठीक है? इसलिए बिल्कुल और बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई करोगे, बिल्कुल फोकस करके, और जो भी आप लोग रिजल्ट आएगा उसके अनुसार ही आप लोग यहाँ पर अपना सब्जेक्ट चॉइस करोगे, चाहे बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री जो भी आप लोगे, मैथ्स लोगे या फिर आर्ट्स लोगे या कॉमर्स लोगे, तो अपनी जो एबिलिटी होगी उसके हिसाब से लेना, ठीक है? ऐसा नहीं कि मेरा मेरा फ्रेंड साइंस ले रहा तो मैं भी साइंस ले लूं, ठीक है? तो जो भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन चाहिए मुझे आप लोग कमेंट कर सकते हो या फिर इंस्टाग्राम में डीएम कर सकते हो, ठीक है? लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, ठीक है? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।